दोस्तों शमी कपूर बॉलिवुट के जाने माने अभी नेताओं में से एक थे आज आपकी रिक्वेस्ट पर हम अपने वीडियो में आपको शमी जी की फैमिली से मिलवाएंगे दर्शंकों शमी कपूर जी हिंदी फिल्मों के याहू बॉय के नाम से भी जाने जाते थे और सिनेमा जगत के बेहद वर्सेटाइल एक्टर्स में से एक थे शमी कपूर जी को दो बार फिल्म फेर अवार्ड से भी नवाजा जा चुका है दोस्तों शमी कपूर जी ने अपने दमपर बॉलिवुट में अपना नाम बनाया था और अपने करियर की शुरुवात एक जूनियर आर्टिस्ट के तौर पर की थी शमी जी के परिवार में टैलेंटेट एक्टर्स की कोई कमी नहीं है और इसमें कोई दोराय नहीं है कि इनके परिवार ने बॉलिवुट को सबसे ज्यादा सूपर स्टार्स दिये हैं जिनोंने हिंदी सिनेमा जगत में अपना एक बहुत बड़ा योगदान दिया है आज आपको शमी कपूर जी की फैमिली से इंटर्ड्यूस करवाएंगे तो दोस्तों आईए मिलते हैं अब इनकी फैमिली से लेजेंडरी एक्टर शमी कपूर जी का जन्म 21 अक्टूबर 1931 को महराष्ट भारत में हुआ था इनका असली नाम शमशेर राज कपूर था और वो शमी कपूर के नाम से जाने जाते थे दोस्तों कपूर फैमिली का इतिहास लगभग 90 साल से भी पुराना है कपूर परिवार ने हिंदी सिनेमा जगत में सबसे ज्यादा सालों से अपनी बैतरीन एक्टिंग और परसनेलिटीज के लोगों के दिलों पर राज किया है ये परिवार एक शाखा की तरह है जिन में शमी जी के पर दादा का नाम दीवान केशव मल था और शमी जी के दादा जाने माने दिगजों व्यक्तित्वों में से एक थे इनके दादा का नाम दीवान बाशेश्वर नाथ कपूर था, वो भारतिय हिंदी सिनेमा जगत में एक्टर थे, वहीं शम्मी कपूर जी के पिता पृत्वी राज कपूर भारतिय अभिनेत और थेटर के लीडर यानी प्रथम अनवेशक थे, शम्मी जी की मा का नाम रामसरनी महरा कपूर था और वो एक होम मेकर थी, दर्शको शम्मी जी के चाचा का नाम त्रलोक कपूर था, त्रलोक जी बॉलिवुट के जाने माने एक्टर थे, शम्मी जी की फैमिली में इनके पांच भाई बहन थे, जिनका नाम नंदी कपूर, देवी कपूर, राज कपूर और शशी कपूर था और इनकी बहन का नाम उर्मिला सियाल कपूर था शम्मी जी के दो भाई नंदी और दूसरे भाई देवी कपूर की बहुत ही कम उम्र में मृत्यू हो गई थी माना जाता है कि शम्मी जी के भाई नंदी का निमोनिया बीमारी की वजह से निधन हो गया था वह इनके भाई की बच्पन में गल्ती से जहर की गोलियां खाने से मृत्यू हो गई थी। बहन उर्मिला की शादी कोल माईन के ओनर चरंजीत सियाल से हुई थी। शम्मी जी के चार भांजे भांजी हैं जिनका नाम जतिन, अनुराधा, प्रीती और नमिता सियाल है। उनके बच्चों की तस्वीरें उपलब्द नहीं है। प्रीते की बात करें तो शम्मी कपूर की पहली शादी उननिस सो पक्चपन में भारती अभिनेत्री गीथा बाली के साथ हूई थी। गीथा बाली जी की मिरत्यू के कुछ साल बाद शम्मी जी ने ilgili 1969 में नीला देवी से दूसरी शादी की थी। शम्मी कपूर और गीता बाली के दो बच्चे हैं, जिनका नाम आदित्य राज कपूर और कंचन केतन देसाई हैं। बेटे आदित्य राज कपूर एक इंडियन फिल्म एक्टर, फिल्म मेकर और रिटायर बिजनिसमेन हैं। वो शादी शुदा हैं और उनकी पतनी का नाम प्रीती कपूर है। अदित्य के दो बच्चे हैं, जिनका नाम तुलसी कपूर और विश्व पृताब कपूर है। शमी जी की बेटी कंचन केतन देसाई एक फिल्म प्रोड्यूसर हैं। वो शादी शुदा है और उनके पती का नाम केतन देशाई है, जो प्रोफेशन से बिजनिसमेन है, कंचन जी की दो बेटिया है, जिनका नाम पूजा देशाई और राज राजेश्वरी देशाई है, दोस्तों ये थी दिगज अभिनेता शम्मी जी की फैमिली, अपनी फेवर के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो में हमारे साथ बने रहने के लिए आपका बहुत धन्यवाद